हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा ESIC 2019, ठीक है, ESIC UDC 2019 का जो है क्वेश्चन पेपर है, तो इसको हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन इसमें आए हुए थे, ठीक है, 25 क्वेश्चन थे, तो सभी क्वेश्चंस को यहाँ पर देखेंगे। लगभग आपको मैं 20-22 क्वेश्चन आपको यहाँ पर सॉल्व करवाऊंगा। तो आप कहेंगे कि 25 क्वेश्चन क्यों नहीं, तो उसको हम आगे आपको भी बताते हैं, ठीक है। तो इसके पहले हमने जो आपको दो सेट और सॉल्व करवाए थे इंग्लिश के, ठीक है, तो उसमें क्या था, हर एक सेट में हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन थे। लेकिन ये जो 2019 वाला है इसमें आपके नए लेटेस्ट पैटर्न के अनुसार जो है इसमें 25 क्वेश्चन इंग्लिश के आए थे, तो इनको अच्छे से आपको जो है सॉल्व करना है, ठीक है। और ये सभी एग्जाम्स के लिए आपके STENO और UDC, MTS तीनों एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट होगा। तो यहाँ पर अगर आपको कोई भी रूल बताया जाए जो आपको ना आता हो तो उसको अपनी कॉपी पर नोट कर लेना, और जितने भी VOCAB की मीनिंग यहाँ पर मैं आपको बताऊँ उन सभी को भी आपको नोट करना है, ठीक है। आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर। This is the area where you can find designer and good quality jewelleries, ठीक है। चलिए आप लोग कोशिश करें कि मेरे आंसर बताने से पहले आप अपना आंसर यहाँ पर ज़रूर निकालें, और वीडियो को पॉज करना भी पड़े तो आप वीडियो पॉज कर सकते हैं, बट कोशिश करें कि आंसर आप लोग निकालें यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देखेंगे एक वर्ड आया है ज्वेलरीज़, क्या आया हुआ है, ज्वेलरीज़ आया हुआ है, ठीक है। अभी आप लोग इस पर मत ध्यान दीजिए, ये क्या लिखा है अभी बताएंगे, ठीक है। यहाँ पर नहीं, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए क्वेश्चन पर, ठीक है। तो ज्वेलरीज़ यहाँ पर आया हुआ है। ज्वेलरीज़ आपको ध्यान रखना है, जो ज्वेलरीज़ होता है ये गलत होता है। ज्वेलरीज़ क्या होता है, गलत होता है। इसमें जो है ज्वेलरी करेक्ट क्या होता है, ज्वेलरी, ठीक है, ज्वेलरी, ठीक है, ज्वेलरी ये आपका करेक्ट होता है। ज्वेलरी को जो है हम कभी भी प्लूरल नहीं बनाते हैं। क्या करते हैं, प्लूरल जो है हम लोग कभी इसको ज्वेलरी को नहीं बनाते हैं, ये हमेशा सिंगुलर में ही यूज होता है। तो अगर आप इसमें ई एस या फिर एस लगा करके इसको प्लूरल बनाने की कोशिश करेंगे तो ये जो है रॉन्ग हो जाएगा। ठीक इसी तरीके से कुछ और होते हैं, जैसे इंफॉर्मेशन होता है तो उसमें आप इंफॉर्मेशंस नहीं कर सकते हैं, एडवाइस होता है तो उसमें आप एडवाइसेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह के इस तरह के क्वेश्चन जो है एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और एसएससी एग्जाम्स में भी काफ़ी बार पूछे गए हैं। तो आपको यहाँ पर मैं कुछ वर्ड दे रहा हूँ, ठीक है। अब इन वर्ड्स को यहाँ पर देखिए, कुछ वर्ड्स यहाँ पर मैं आपको दे रहा हूँ जो कि इंपॉर्टेंट अभी और सारे वर्ड होते हैं, बहुत सारे वर्ड हैं, बट इतने आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यही सब सारे वर्ड जो हैं एग्जाम में इसमें बार बार पूछे जाते हैं, तो आपको इनको जो है यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है।
तो ब्रेड हो गया, ब्रिक हो गया, सोप, लगेज, लगेज भी बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको आप लोग ध्यान रखें। बैगेज बहुत बार एग्जाम में आता है। फर्नीचर्स, ठीक है, फर्नीचर्स कभी नहीं करते हैं, हमेशा किसका यूज करते हैं, फर्नीचर का, ठीक है। न्यूज़, न्यूज़ को भी कभी प्लूरल नहीं बनाते हैं, हमेशा सिंगुलर बनाते हैं, ठीक है। इन्फॉर्मेशन हो गया, ये भी बहुत बार एग्जाम में आया है। एडवाइस बहुत बार आता है, सीनरी भी बहुत बार आता है एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पर जितने वर्ड लिखे गए हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके। मशीनरी, ज्वेलरी, जैसे यहाँ पर ज्वेलरी तो आ ही गया एग्जाम में, ठीक है। वर्क, इक्विपमेंट, पोएट्री, नॉलेज, ठीक है। तो कम से कम आपको इतने वर्ड याद रखने हैं, ये आपको लिख लेना है, इन वर्ड को लिखना है, उसके बाद लिखना है ये सभी वर्ड अनकाउंटेबल होते हैं, ये सभी नाउन अनकाउंटेबल होते हैं, इनको प्लूरल बनाने के लिए इसमें यस या ई एस नहीं लगाया जाता है और इनके साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ठीक है। वर्ब की कौन सी फर्स्ट फॉर्म, मतलब सिंगुलर फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म नहीं, यहाँ पर सिंगुलर फॉर्म कहेंगे, ठीक है। तो इतना आपको ज़रूर इसमें ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर जो है चौथा, डी वाले पार्ट में एरर है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसमें एरर हो जाएगा। आई होप आप लोगों ने इसको नोट किया होगा, ठीक है। तो आपको इसको जो है नोट कर लेना है, ये सारे के सारे वर्ड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे चलेंगे, और अगर आपने पुराने जो वीडियोस उनको नहीं देखा है तो उनको भी आप लोग लगा लीजिए। अभी चार क्लासेस पहले इसकी दे चुका हूँ ESIC के प्रीवियस ईयर की, तो उनको भी आप लोग ज़रूर लगाएं, ठीक है। इसमें देखते हैं क्या होगा। The new manager did not like his employees to talk all the time and doing no work, thereby resulting in zero productivity, ठीक है। तो चलिए इसमें आप लोग कोशिश करें कि यहाँ पर आंसर निकालें, ठीक है। और मैं बताता हूँ इसमें करेक्ट कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर कौन सा हमारा जो इसमें है एरर है, तो ये होगा ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी में एरर होगा यहाँ पर, यानी कि ऑप्शन नंबर फाइव इसमें बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर होगा, ठीक है। आप जानते हैं कि इसमें करेक्ट क्या होगा, तो यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा समझ दिखाने की ज़रूरत है, ठीक है। तो इसमें आपको यहाँ पर थोड़ी सी समझ की ज़रूरत है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में एरर होगा इसमें, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी में इसमें यहाँ पर एरर है, और इसमें एरर क्या है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है, अगर आपने SSC exam भी आप लोग देते हैं तो उसमें बहुत पूछे गए हैं, इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे पूछे गए हैं उसमें भी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, लाइक इस पहले ये वाला सेंटेंस आप लोग देखें, ठीक है। एक सेंटेंस मैंने यहाँ पर अलग से लिखा हुआ है इस क्वेश्चन को समझाने के लिए। तो सबसे पहले ये वाला क्वेश्चन समझते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, छोटा सा क्वेश्चन है, बाकी ये तो बहुत ज़्यादा बड़ा है तो आपको हो सकता है कम समझ में आए, तो पहले इसको समझ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, I don't like you watching movies, ठीक है। तो सेंटेंस का मतलब क्या है कि आई डोंट लाइक यू, मैं तुमको नहीं पसंद करता हूँ, ठीक है। इसमें ये है, लेकिन जो सेंटेंस का, जो सेंटेंस कहना क्या चाह रहा है कि मैं उनका कोई वर्क है, ठीक है, उसके उस काम को नहीं पसंद करता है, ठीक है। मैं तुम्हारे जो तुम मूवी देखते रहते हो उसको नहीं पसंद करता हूँ, ठीक है। सेंटेंस का अर्थ ये होना चाहिए कि जो तुम मूवी देखते हो दिन रात बैठ करके, मैं उसको, यानी कि तुम्हारी आदत को नहीं पसंद करता हूँ। बट यहाँ पर जो सेंटेंस है इसका मतलब क्या है कि आई डोंट लाइक यू, मैं तुमको नहीं पसंद करता हूँ, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जो है इस यू को हटाना पड़ेगा और यहाँ पर हमको पॉजेसिव केस बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर हो जाएगा योर, हमारा करेक्ट क्या होगा, योर करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो I don't like your watching movies, मैं तुम्हारे जो मतलब तुम मूवी देखते हो उसको नहीं पसंद करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आदत की बात करी जा रही है कि आदत को नहीं पसंद करता हूँ, जबकि ये सेंटेंस किस तरीके का है, मैं तुमको यानी उस पर्सन को नहीं पसंद करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये बिल्कुल यहाँ पर रॉन्ग है। अब आप लोग समझ गए होंगे कि उसकी किसी चीज़ को नहीं सब पसंद करते हैं यहाँ पर, ठीक है, उनकी आदत को नहीं पसंद करते हैं। तो हमको यहाँ पर पॉजेसिव केस की यहाँ पर नीड होती है, ठीक है। तो हमको पॉजेसिव लगाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। अब इसमें देखते हैं, यहाँ पर आप लोग देखेंगे the new manager did not like his employees to talk all the time. ये इस, इसके बाद वाला इतना पूरा सेंटेंस को हटा दीजिए, ठीक है, इतना हटा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर इतने में समझ लेते हैं इसको, यहाँ पर टाइम तक, ठीक है, इसको टाइम तक समझ लेते हैं। The new manager did not like his employees to talk all the time. कहना क्या चाह रहा है, न्यू मैनेजर जो है वो पसंद नहीं करता था एम्प्लॉयज़ को, एम्प्लॉयज़ को। बट सेंटेंस क्या होना चाहिए कि जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके, उनकी जो वो लोग बात करते रहे, तो to talk all the time, जो हर समय बात करते रहते हैं उसको नहीं पसंद करता है यहाँ पर, ठीक है। तो हमको इस एम्प्लॉयज़ में जो लिखा हुआ है इसको हमें एपोस्ट्रॉफी एस लगाना पड़ेगा, इसको हमको पॉजेसिव बनाना पड़ेगा। तो like his employees to talk all the time, ठीक है, हमको इसको पॉजेसिव केस में चेंज करना पड़ेगा, तब यहाँ पर जाके आपका सेंटेंस करेक्ट होगा। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई होगी, ठीक है। और इस तरीके से एरर एग्जाम में काफ़ी सारी पूछी जाती हैं, तो आपको इसको जो है ध्यान रखना है थोड़ा सा। तो ऑप्शन नंबर जो है फाइव यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। आई होप मैं इसको समझा पाने में आपको सक्षम हुआ हूँ होगा यहाँ पर, ठीक है, आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो एक बार फिर से बता देता हूँ कि यहाँ पर आपको पॉजेसिव बनाने की ज़रूरत है। आई डोंट लाइक यू यहाँ पर लिखा हुआ है, तो मैं तुमको पसंद नहीं करता हूँ, जबकि यहाँ पर होना चाहिए जो मैं तुम्हारा जो ये आदत है मूवी देखने की उसको नहीं पसंद करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर क्या है, मैनेजर जो एम्प्लॉय हैं उसके, उनके हमेशा बात करते रहना, जो वो हमेशा बात करते रहते हैं उसको नहीं पसंद करता है, ठीक है। लेकिन सेंटेंस यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है कि अपने एम्प्लॉयज़ को नहीं पसंद करते हैं, एम्प्लॉयज़ को नहीं, उनके जो हमेशा बात करते रहते हैं उसको नहीं पसंद करता है, ठीक है। तो यहाँ पर होगा his employees to talk all the time, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, Tony Blair, who regularly attended mass as a prime minister, will have decided not to convert until after he left office, ठीक है। तो ट्राई करें आप लोग इसमें जल्दी से।
तो यहाँ पर देखेंगे करेक्ट क्या होगा, Tony Blair who regularly attended mass as a prime minister will have decided not to convert until after he left office. तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे, हम्म, यहाँ पर, ठीक है, इसमें कौन सा टेंस है, पास्ट का टेंस है, ठीक है। यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं लेफ्ट आया हुआ है, लीव की सेकेंड फॉर्म है, तो यहाँ भी पास्ट टेंस है। तो जब भी कोई क्लास पास्ट में होती है तो पूरा सेंटेंस भी हमको जो है पास्ट में करना ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग, आप लोग देखेंगे विल हैव डिसाइडेड आया हुआ है, ठीक है। तो ये आपका जो है बिल्कुल गलत है, यहाँ पर विल हैव डिसाइडेड यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर ये गलत है, हमको इसको गलत काटना पड़ेगा, ठीक है। या तो विल के स्थान पर हम उड़ कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। विल के स्थान पर हमको उड़ कर लेंगे तब भी आपका जो है सेंटेंस यहाँ पर, क्योंकि हमको उसको जो है पास्ट में रखना है, तो विल के स्थान पर आप लोग यहाँ पर उड़ कर लीजिए, तब भी जो है सेंटेंस करेक्ट होगा, क्योंकि इसको पास्ट में बनाना पड़ेगा सेंटेंस को, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आया होगा कि जो सेंटेंस हमारा वो पास्ट में होना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसमें करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो आपको ध्यान रखना कि जब भी किसी सेंटेंस में कोई क्लास जो है अगर पास्ट में होती है तो पूरे सेंटेंस को भी हम लोग पास्ट में ही यूज करते हैं। यहाँ पर आप वर्ब दे, भी देख सकते हैं, यहाँ भी पास्ट टेंस है, यहाँ भी जो है, अ, लेफ्ट आया है, ये भी पास्ट टेंस है, तो ये भी आपका पास्ट टेंस में ही होगा, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट यहाँ पर थोड़ा बड़ा सा क्वेश्चन है यहाँ पर, लेकिन बहुत ही छोटी सी एरर है, क्वेश्चन बहुत बड़ा है। तो कहते नहीं कि देखने में छोटे लगे घाव करे गंभीर, बट यहाँ पर उल्टा हो रहा है, बहुत बड़ा है लेकिन इसका दूसरा मुहावरा बन जाएगा, ठीक है। तो इसको देखते हैं, इफ़ द जज does not rescue himself from the hearing call the cell number I shall file a motion in the motion in the Supreme Court and make him step down, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सी एरर है, बहुत ही छोटी सी, बहुत ही कॉमन सी एरर है, ठीक है। चलो इसको बता देता हूँ। यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग देखेंगे लिखा है हिमसेल्फ, क्या लिखा हुआ है, हिमसेल्फ लिखा है, और ये होता क्या है, हिमसेल्फ इसको बोलते हैं, ठीक है। करेक्ट क्या होता है, जैसे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है, ठीक है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है हिमसेल्फ, हिमसेल्फ ये जो है हिमसेल्फ होता है, ना कि हिमसेल्फ। और हिमसेल्फ भी गलत है, अगर इसी तरीके से लिखना था तो इसको हिमसेल्फ करते हैं, ठीक है, तब करेक्ट होता, लेकिन ये होता है हिमसेल्फ। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, हिम ये S E L V E कब लगता है, जब हमारा जो है ये प्लूरल होता है, ठीक है, प्रोनाउन जो है प्लूरल होता है, ठीक है। जैसे यू है तो यू सेल्फ उसको नहीं लिखते हैं, योर सेल्फ, ठीक है।
Your self, self भी होता है, और जैसे our self, तो our self उसको प्लूरल बनाने के लिए यहाँ पर यूज किया जाता है, our self, our self, ठीक है। तो प्लूरल बनाने के लिए हम लोग उसको लगाते हैं, जबकि यहाँ पर हिमसेल्फ ये सिंगुलर में ही यूज होता है, तो यहाँ पर हमको हिमसेल्फ करना पड़ेगा। हिमसेल्फ जो है इस तरीके से नहीं बनता है यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसमें करेक्ट हो जाएगा। प्रोनाउन में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा इसको, ठीक है, सबसे पहले ये सब पढ़ाया जाता है। आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, the English language is peculiarly rich in synonyms as with such a history it could not fail to be, ठीक है। चलिए आप लोग सॉल्व करें इसको जल्दी से, ठीक है। तो मैं बताता हूँ यहाँ पर करेक्ट क्या होगा। तो बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि इस सेंटेंस में जो है आपका कोई भी एरर नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर पाँच यहाँ पर होगा, इसमें जो है कोई भी एरर यहाँ पर नहीं है। कुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, ये भी आपका करेक्ट है, बाकी पूरा सेंटेंस में करेक्ट है, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब चलिए आपके सेंटेंस जो आए हैं ये फिल इन द ब्लैंक्स के, ठीक है। अब फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चंस को करते हैं, इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, for many people in third world countries life has nothing to offer but years of, अब इसमें आपको यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। तो चलिए इन वर्ड्स में से आपको फिल करना है, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को करने के लिए आपको VOCAB की बहुत ज़्यादा नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। VOCAB हर एक वो जो यहाँ पर वर्ड लिखा है उसका मतलब पता होगा तभी आप लोग यहाँ पर भर पाएंगे। आप लोग को, को अंडरस्टैंडिंग भी होनी चाहिए सेंटेंस की, और वर्ड की जो है वर्ड पावर आपका मजबूत होना चाहिए, ठीक है। और इसके लिए यहाँ पर आपको मैं VOCAB की भी क्लास आपको देता हूँ। अभी लगभग ये पूरे पूरे जो है चालीस वीडियोज आ चुके हैं, ठीक है। और इसमें टारगेट कितना है, तीन हज़ार वर्ड्स आपको करवाने का टारगेट है। और इसमें अभी तक जो है चालीस वीडियोज़ आ चुके हैं। और इसमें ए से जेड, ए से जेड तक VOCAB आपको करवाई जाएगी। अभी हम लोग पी तक, अभी हम यहाँ पर पी पर पहुँचे हैं, ठीक है। अभी हम पी वाले वर्ड्स इसमें कर रहे हैं, ए से लेकर के पूरा हो चुका है, पी पर पहुँच चुके हैं, ठीक है। तो कुछ ही वर्ड बाकी हैं, इसमें साठ वीडियो आपके बनेंगे, तो बीस वीडियो भी और बाकी हैं। तो आप लोग उन क्लासेस को भी लगाएं, VOCAB वाली क्लासेस आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो उनको भी समझने की कोशिश करें, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और सारी की सारी इंपॉर्टेंट जो वर्ब हैं उस जो वर्ड्स हैं उसमें कवर हो जाते हैं, ठीक है। अब चलिए इसमें देखते हैं यहाँ पर क्या होगा हमारा। तो आपको एक एक वर्ड की यहाँ पर मीनिंग लिखना है, जो भी जिस भी वर्ड को मीनिंग आपको ना पता हो उसको लिख लेना, बाकी अगर आता है तो कोई बात नहीं, लिखने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है, ठीक है। चलिए इसमें देखते हैं ड्रुडजरी, ठीक है। ड्रुडजरी का मतलब क्या होता है, ड्रुडजरी तो इसका मतलब होता है कठिन परिश्रम। क्या होता है, कठिन परिश्रम होता है इसका मतलब, आपको ध्यान रखना, लिख लेना, मैं यहाँ पर लिख नहीं पाऊँगा, ठीक है। तो आप लोग लिख लेना कठिन परिश्रम। और जो पोजिशंस लिखा हुआ है इसका मतलब होता है शक्ति या फिर पराक्रम, ठीक है, शक्ति या फिर पराक्रम होता है। और मैनर का मतलब होता है जागीर। क्या होता है मैनर मतलब क्या होता है, जागीर होता है, ठीक है।
मैनर मतलब क्या होता है? जागीर होता है, तो इसको भी लिखना है आपको। और प्रॉस्पेरिटी मतलब होता है समृद्धि, ठीक है। और जो लिखा है रिट्यून, इसका मतलब होता है परिवार या फिर ठाट बाट, ठीक है, परिजन, नौकर चाकर, ये सब इसमें होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन में हमको भरना क्या है, तो for many people in the in third world countries life has nothing to offer but years of drudgery, ठीक है, ड्रुडजरी यहाँ पर हमको भरना पड़ेगा। सेंटेंस का मतलब क्या है कि for many people in third world countries, जो थर्ड, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, इसके बहुत सारे लोग, उन, इनमें बहुत सारे लोगों की बात की जा रही है कि life has nothing to offer, उनको ज़िंदगी कुछ नहीं देती है, बट ईयर्स ऑफ कठिन ड्रुडजरी, ड्रुडजरी मतलब कठिन मेहनत, तो सालों की कठिन मेहनत की अलावा, ठीक है, लाइफ उनको कुछ नहीं देती है वर्षों की या सालों की कठिन मेहनत के अलावा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ड्रुडजरी आपका बिल्कुल इसमें करेक्ट होगा, और भी कोई भी वर्ड इसमें करेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। आपको सभी वर्ड्स को जो है याद रखना है, अपनी कॉपी पर नोट करना है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, on the other hand the prime opposition party seems to be a party lacking both an effective anchor and, आगे यहाँ पर आपको फिल करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, सबसे पहले इन सभी वर्ड्स का जो है यहाँ पर मतलब देखेंगे। तो जो एक्सपिएट है, ठीक है, एक्सपिएट है, एक्सपिएट का मतलब क्या होता है? एक्सपिएट का मतलब होता है निर्वासित, ठीक है, क्या होता है? निर्वासित। एक्सपिएट का मतलब क्या होता है? निर्वासित होता है, निर्वासित। और इसमें देखेंगे इनकार से, ये क्या लिखा है, इनकारनेटेड, ठीक है। तो इनकारनेटेड आप लोग, इनकारनेट मतलब एक तरीके से अवतार लेना, ठीक है, अवतार लेना। इनकारनेट का मतलब क्या होता है? अवतार, ठीक है, अवतार लेना। और अंकटुअस, अंकटुअस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है मरहम, ठीक है, मरहम या जो, जोशीला कह सकते हो, जोशीला, ठीक है, इसका मतलब होता है जोशीला। आप लोग लिख लेना तब यहाँ पर। और प्रोग्रामेटिक, प्रोग्रेट, प्रोग्रामेटिक का मतलब क्या होता है? जो मतलब प्रोग्राम से बना हुआ, इसको क्या कह सकते हो, कार्यक्रम संबंधी, ठीक है, इसका मतलब होता है कार्यक्रम संबंधी, ठीक है, कार्यक्रम संबंधी। और जो नॉन चैलेंट है इसका मतलब होता है बेपरवाह, ठीक, क्या होता है? बेपरवाह। तो आपको इन सभी वर्ड की मीनिंग यहाँ पर लिख लेना है अच्छे से, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास जो है लिखने वाला टूल नहीं है तो मैं लिख नहीं पाता हूँ, इसलिए राइटिंग यहाँ पर थोड़ी गड़बड़ हो जाती है, बट आपको लिख लेना अच्छे से, ठीक है। अब इसमें देखते हैं हमारा करेक्ट क्या होगा। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे ऑन द अदर हैंड, दूसरे पक्ष से या फिर दूसरे हाथ से, द प्राइम अपोजिशन पार्टी, जो मुख्य अपोजिशन पार्टी है, seems to be a party lacking, both an effective anchor, मतलब कि लग रहा है कि उस लैकिंग मतलब होता है कमी होना किसी चीज़ की, ठीक है, तो उसमें कमी लग रही बोथ एन इफेक्टिव एंकर, यानी कि उसमें इफेक्टिव एंकर की कमी है और, और किसकी कमी है यहाँ पर आपको बताना है। तो यहाँ पर प्रोग्रामेटिक आपका होगा करेक्ट, क्या होगा? प्रोग्रामेटिक, ठीक है, प्रोग्रामेटिक आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। उसके कार्यक्रम जो प्रोग्रामेटिक एक्शन है उसकी कमी यहाँ पर, ठीक है, जो कार्यक्रम संबंधी एक्शन है उसकी कमी यहाँ पर है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार इसमें करेक्ट फिल हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, इसमें आपको अगर वर्ड्स की पावर अच्छी है तब आप कर सकते हैं, अदरवाइज आपको इसमें करने में बहुत ही परेशानी होगी यहाँ पर, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Corruption was the reason for the of the government, ठीक है। तो ये थोड़ा आसान क्वेश्चन है, पहले दोनों क्वेश्चंस के अपेक्षा ये जो है थोड़ा सा आसान है, इसको यहाँ पर कर सकते हैं। तो corruption was the reason for the of the government, ठीक है, हमको भरना है यहाँ पर। तो डाउनफॉल, श्रिंकेज, चेस, सेक्रीफाइस और स्ट्रेटजी। तो डाउनफॉल आपका यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। करेक्ट क्या होगा? डाउनफॉल, ठीक है। डाउनफॉल मतलब ए, कह सकते हो गिर जाना, ठीक है। सरकार के जो मतलब फेल होने का कारण है वो क्या है? करप्शन, ठीक है। तो यहाँ पर डाउनफॉल आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, डाउनफॉल ऑफ द गवर्नमेंट. और श्रिंकेज, श्रिंकेज मतलब श्रिंक यहाँ पर वर्ड होता है श्रिंक, एग्जाम में बहुत बार आता है shrink, S H R I N K, shrink. Shrink का मतलब होता है सिकुड़ना, ठीक है। तो श्रिंकेज का मतलब भी वही होता है। और बात करें यहाँ पर सेक्रीफाइस की, इसका मतलब होता है बलि देना, ठीक है। और स्ट्रेटजी आपको पता ही है, एक वर्ड है यहाँ पर चेस, और चेस का मतलब होता है पीछा करना। इसका मतलब क्या होता है? पीछा करना या फिर शिकार, ठीक है। पीछा करना, पीछा या फिर शिकार होता है चेस का मतलब, ठीक है। यहाँ पर जो करेक्ट होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर वन डाउनफॉल, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। डाउनफॉल मतलब पतन भी कह सकते हो, जो सरकार का पतन का कारण क्या है? करप्शन है, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। I tried my best to her from leaving, तो यहाँ पर आपको फिल करना है इन पांचों में से, ठीक है। चलिए सबसे पहले वही काम करते हैं, सभी वर्ड्स के मीनिंग यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। तो ये भी आसान है थोड़ा सा। I tried my best to approve, approve मतलब क्या होता है? सहमत होना, ठीक है। डिसवेड, डिसवेड मतलब होता है मनाना, ठीक है। क्या होता है? मनाना। डिक्टेट, डिक्टेट कह सकते हो जैसे गवर्नमेंट, ठीक है। जैसे डिक्टेटरशिप आपने पढ़ा होगा, डिक्टेटरशिप यानी कि तानाशाह, ठीक है। तो उसी तरीके से डिक्टेट भी होता है वर्ड। इसका मतलब प्रशासन भी कह सकते हो, गवर्नमेंट भी कह सकते हो, ठीक है। प्रशासन, इसका मतलब प्रशासन होता है, ठीक है। आगे चलेंगे डिमीन, तो डिमीन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है नीचे दिखाना, नीचा दिखाना या फिर अपमान करना, नीचा दिखाना या फिर अपमान करना। और डिमोलिश, डिमोलिश का मतलब होता है ढह जाना। क्या होता है? जैसे बिल्डिंग वगैरह क्या होती है, डिमोलिश होती है, ढह जाती है, ठीक है। तो हमारा जो है करेक्ट क्या होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर सेकंड होगा डिसवेड, ठीक है। डिसवेड का मतलब रोकना या फिर मना करना भी होता है, ठीक है, मना करना ये सब होता है। तो आई ट्राइड माई बेस्ट, मैंने पूरी कोशिश की टू डिसवेड हर, उसको रोकने की, फ्रॉम लीविंग, ठीक है। तो उसको जाने की, जाने से रोकने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश की, ठीक है, पूरी कोशिश की। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलेंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट यहाँ पर अब देखिए आ गया है पैराजम्बल के क्वेश्चन, ठीक है। अब क्या है आपका पैराजम्बल है। अभी जो मैंने आपको दोनों सेट कराए थे उसमें शायद एक सेट में पैराजम्बल क्वेश्चन आए थे, बाकी में नहीं आया था। अब यहाँ पर आपको पैराजम्बल भी दिया जा रहा है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से अपनी तैयारी अच्छे मतलब बहुत ही अच्छे लेवल की तैयारी करके जाएंगे तभी एग्जाम में अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। अदरवाइज़ आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि इंग्लिश जो है इसमें अच्छे लेवल की आ रही है, ठीक है। तो थोड़ा बैंकिंग, थोड़ा एसएससी लेवल की आप कह सकते हो। जैसा कि मैंने आपको पहले भी सॉल्व कराया था तो उसमें सिनोनिम के क्वेश्चन बहुत सारे थे, एंटोनिम क्वेश्चन बहुत सारे थे, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आता था, ईडियम्स भी आते थे, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है ना आपको ईडियम से ना वन ना वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है और ना ही एंटोनिम सिनोनिम पूछे गए हैं। एंटोनिम सिनोनिम पूछा गया है वो पैसेज के रूप में, ठीक है। एक क्लोज मतलब पैसेज था कंप्रीहेंशन वाला, उसी में एंटोनिम सिनोनिम पूछ लिया गया है। दो क्वेश्चन थे, एक एंटोनिम का एक सिनोनिम का है, ठीक है। बाकी आपके अलग से नहीं पूछे गए हैं। और पैराजम्बल के भी लगभग चार पांच क्वेश्चन इसमें आए हुए हैं, ठीक है। तो आपको यानी कि अच्छे से मेहनत करके जाना है। अब एग्जाम में ये नहीं पता कि एग्जाम इसी तरीके से आएगा या पुराने पैटर्न पर आएगा, एग्जाम में क्या पूछा जाएगा अभी कुछ नहीं मालूम है, ठीक है। केवल यह है इतना कि पच्चीस क्वेश्चन आएंगे उसमें, ठीक है। तो आप लोग अच्छी तैयारी करके जाएँ, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे हमको करना क्या है, पैराजम्बल का क्वेश्चन है। तो ये एक ही सेंटेंस यहाँ पर लिखा हुआ है और एक ही सेंटेंस के अलग-अलग पार्ट करके इसमें दिए जाते हैं, ठीक है। तो आपको इसको एक करेक्ट सीक्वेंस में लगाना होता है, ठीक है। जैसे सब्जेक्ट है, वर्ब है, ठीक है, और ऑब्जेक्ट कह सकते हो, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर किया गया है, सब्जेक्ट यहाँ पर है, वर्ब यहाँ पर कर दिया है। तो इस तरीके से कुछ जो है सेंटेंस को तितर बितर कर दिया गया है। आपको जो इस तरीके से है करेक्ट सेंटेंस में इसको लगाना है, ठीक है। करेक्ट सीक्वेंस में इसको यहाँ पर लगाना है और ऑप्शन दिए गए हैं पाँच, ठीक है। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, तो आइए देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, लिंक फाइंड करना है, ठीक है। लिंक, ठीक है। पूरा सेंटेंस को आपको जोड़ने की ज़रूरत नहीं होती इस तरीके के क्वेश्चन में, आपको केवल लिंक फाइंड करना है किस वर्ड के साथ क्या आ सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर बात करें infrastructure and health challenges our cities face serious, ठीक है। Great hope for but they are also places of, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दो कि आप फॉर के साथ क्या यूज कर सकते हो, फॉर के बाद इसके आगे हम यहाँ पर क्या यूज कर सकते हैं फॉर के आगे, ठीक है। तो इसमें देखते हैं great hope for our cities face serious, ये तो नहीं होगा, ठीक है। Hope for infrastructure and health challenges, ठीक है, और great hope for infrastructure and health challenges ये भी इसमें नहीं हो सकता है, और बट तो आएगा ही नहीं। तो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी, ठीक है, होप क्या होती है, आशा किसी अच्छे चीज़ की होती है, ठीक है। यहाँ पर कह रहा है हेल्थ चैलेंजेस, ठीक है, तो हेल्थ चैलेंजेस के लिए होप नहीं, ठीक है। तो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी एंड डेवलपमेंट, यहाँ पर ये पॉजिटिव वर्ड है, तो किसी चीज़ की होप करेंगे तो पॉजिटिव चीज़ के लिए होप करते हैं, ठीक है। तो great hope for economic opportunity and development ये हो सकता है, ठीक है। सी के बाद ई आ सकता है, और यहाँ पर सबसे ये भी फाइंड कर सकते हैं कि हमारा जो है सेंटेंस कहाँ से शुरू हो सकता है। तो देखेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर एंड हेल्थ चैलेंजेस, तो हमारा एक सीक्वेंस हमने बनाया कि सी के बाद ई आएगा, ठीक है। इसको लिख लेते हैं, देखते हैं ऑप्शन में अच्छा कहाँ पर है, सी के बाद ई, तो यहाँ तो नहीं है इसमें, ठीक है। सी के बाद ई इसमें भी नहीं है, सी के बाद ई, सी के बाद ई यहाँ पर है केवल, ठीक है, इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को ऑप्शन नंबर चार को लॉक कर दें, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार को लॉक कर दिया जाए, great hope for economic opportunity and development, ठीक है, ठीक है, इसको लॉक कर देते हैं, यही आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा, ऑप्शन नंबर चार। एक ही ऑप्शन में हमारा लिंक मिला सी ई, हमने एक लिंक फाइंड किया कि यहाँ पर क्या हो सकता है, ठीक है। ये जो मैं कर रहा हूँ ये दो तीन दिन का या एक दो महीने का काम नहीं है कि आप लोग हवाबाजी में इसको कर लोगे, ठीक है। इसके लिए मेहनत लगेगी, आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करना है और पढ़ना है चीज़ों को, इंग्लिश की रीडिंग की हैबिट करेंगे तब ये सारी चीज़ें लिंक आपको मिलेंगे यहाँ पर, ठीक है। ये नहीं कि आपने हमने बता दिया आपको मज़ा आ गया, ठीक है, इस तरीके से नहीं, मज़ा के लिए नहीं पढ़ना है, ठीक है। आपको अच्छे से उसको पढ़ना है, समझना है, तभी इस तरीके के लिंक आप बना सकते हैं। तो हमारा सेंटेंस कैसे बनेगा, आवर सिटीज़ फेस सीरियस, उसके बाद आएगा ए, ठीक है। तो सी पहले नंबर पर हो गया, नहीं पहले नंबर पर बी है, आवर सिटीज़ फेस सीरियस, उसके बाद आएगा A, infrastructure and health challenges, उसके बाद आएगा D, but they are also places of, उसके बाद C, great hope for economic opportunity and development, ठीक है। तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट सीक्वेंस यहाँ पर बन जाएगा। और आप लोग चाहें तो और भी तरीके, कोई ज़रूरी नहीं कि इसी तरीके से आप यहाँ पर सी ई लिंक बनाएं, आप कुछ और भी लिंक बना सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर सबसे पहले कौन सा सेंटेंस आएगा उसको भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पर बी से शुरू हो रहा है, आवर सिटीज फेस सीरियस, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग लिंक बना के करेंगे, आसानी होगी। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
यहाँ पर देखते हैं, कोई लिंक बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। Hospitals in the early days in infectious disease who care for people. अब यहाँ पर हमको एक वर्ड मिला हु, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि जो हु होता है क्या होता है, ये हमारा जो है सब्जेक्टिव केस होता है ना, आपने बहुत बार पढ़ा होगा प्रोनाउन में, ये सब क्या होता है, सब्जेक्ट होता है। तो सब्जेक्ट होता है तो इसके बाद एक वर्ब आती है, हु के साथ क्या आती है, हु के बाद कोई ना कोई वर्ब तो आती ही है ना, क्योंकि सब्जेक्ट है तो वर्ब आनी चाहिए इसके बाद में, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे अब हु आया है तो हु के बाद हम लोग देखते हैं कि वर्ब जो है कौन वाले पार्ट में आया हुआ है। तो हॉस्पिटल आपका वर्ब तो है नहीं, ठीक है, ये नाउन है। केयर है, केयर, ठीक है, who care for people with, ठीक है, तो केयर तो वर्ब है, चलो इसको देख लेते हैं अभी। नीडेड भी वर्ब है, हु नीडेड और वर्ब भी क्या है, वर्ब है, तो तो ये तीनों हो सकते हैं इसमें, ए वाला तो नहीं होगा, ठीक है। तो बी के बाद सबसे पहले ए नहीं आना चाहिए, कहाँ पर है कहीं देखते हैं, बी के बाद अगर ए हो तो उसको हटा सकते हैं, ठीक है। तो ये वाला तो नहीं होगा, ठीक है, बी के बाद ए नहीं आएगा ऑप्शन नंबर, और ये भी ये भी नहीं होगा, ठीक है, पांचवा भी नहीं होगा, इसमें भी बी ए आया हुआ है और इसमें भी जो है क्या है बी ए आया हुआ है, तो ये दोनों तो कट गए हमारे ऑप्शन, ठीक है। अब तीन ऑप्शन हमारे पास बचे हुए हैं। अब यहाँ पर देखेंगे वर्क, यहाँ पर अब देखो टू आया हुआ है, ठीक है, क्या आया है टू। अब आपको पता है कि टू आया है तो इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी चाहिए, क्योंकि इन्फिनेटिव क्या होता है टू प्लस वी वन होता है, ठीक है। तो अब देखते हैं work constructor mainly to, to के बाद नीडेड तो आएगा नहीं, ठीक है, नीडेड तो नहीं आ सकता। केयर, हाँ केयर हो सकता है, केयर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है, तो टू के साथ केयर ही आ सकता है, बाकी ये सब नहीं आएंगे। हॉस्पिटल भी नाउन है, टू के बाद हमको वर्ब की ज़रूरत होती है, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो टू के बाद हमारा जो है केवल एक ही सीक्वेंस बनेगा, सी आएगा, ठीक है, यानी कि ई के बाद जो है, ई के बाद सी हमारा सीक्वेंस बनेगा। तो यहाँ पर देखते हैं ई सी कहाँ पर है, मतलब ई के बाद सी, ठीक है, तो इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन में यहाँ पर देखिए आया है ना ई के बाद सी, तो यही आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको करना है। और इस तरीके के अभी एसएससी एग्जाम्स के मैंने दो वीडियोस आपको दिए हुए हैं पैरा जंबल के, ठीक है, उसमें थोड़ा सा इन्हीं चीज़ों के बारे में बात की हुई है कि आपको किस तरीके से करना है, ठीक है। तो आप लोग उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। अभी तो ये, ये क्या है कि एक ही सेंटेंस है, उसको अलग-अलग पार्ट किया गया है, करके दिया गया है। हो सकता है आपके एग्जाम में ये पांचों सेंटेंस अलग-अलग हों, ठीक है, ये पांचों सेंटेंस हो और एक स्टोरी हो, यहाँ पर पांच सेंटेंस बने हों, पांचों को अलग-अलग करके दे दिया गया हो, तो आपको करेक्ट सीक्वेंस में लगाना हो, ठीक है। एग्जाम है उसमें कुछ कह नहीं सकते कि क्या आएगा, ठीक है, तो आप उसको भी सीखें। मैंने उसमें जो है वीडियोस जो मैंने दिए हैं दो, दो वीडियोस, उसमें यही सेंटेंस वाले को सीक्वेंस को करेक्ट करना समझाया हुआ है, तो आप उनको भी देख सकते हैं, थोड़ी बहुत समझ आपकी वहाँ से भी विकसित हो सकती है। आपको जो है प्लेलिस्ट में जाएंगे तो पैरा, पैरा जंबल के वीडियोस मिलेंगे, ठीक है।
तो करेक्ट ऑप्शन इसमें नंबर तीन होगा। अगर आप केवल इतना फाइंड कर लेते कि टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी में है, बस हमारा पेयर बन जाता है, ई के बाद सी आएगा, तो ई के बाद सी केवल इसी ऑप्शन में है और किसी ऑप्शन में भी नहीं दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं किसी भी ऑप्शन में नहीं है, केवल ऑप्शन नंबर तीन में ही ई के बाद सी दिया गया है, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, अब चलिए इसमें लिंक कोई फाइंड करते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर। यहाँ पर देखो Canada and world of economic depression which lasted from, अब यहाँ पर देखो दो वर्ड है, एक है 1870, एक है 1890, ठीक है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि 1870 क्या है, पहले आता है, ठीक है, 1870 जो है पहले आता है, उसके बाद तो 1890 आता है ना, 1870 पहले आता है, उसी के बाद 1890 आता है। भाई किसी चीज़ की बात करेंगे तो पहले 1870 की बात करेंगे तब तो 1890 की बात करेंगे, ठीक है। बस इसी सीक्वेंस को हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि सी के बाद डी हमारा होना चाहिए, भले उसके बीच में कुछ और भी आए, लेकिन डी सी के पहले नहीं आ सकता। सी जो है मतलब जो डी है वो सी के बाद में ही आएगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर सी डी है हमारा, बिल्कुल सही है, यहाँ भी सी डी है, ये भी सही है, यहाँ भी सी डी है, ये भी सही है, और यहाँ पर नहीं है, इसमें डी सी लिखा हुआ है, ये तो गलत हो जाएगा, और इसमें भी डी के बाद सी आया हुआ है, ये भी हमारा गलत होगा, ठीक है। दो ऑप्शन तो कट गए बहुत ही आराम से, हमारे पास तीन ऑप्शन बचे हुए हैं, ठीक है। अब देखते हैं इसमें करेक्ट क्या होगा। Canada and the world of economic depression which lasted, ठीक है, which lasted from the mid eighty seventies up to up till the mid eighty nineties, और उसके बाद आपको ये दोनों तो साथ में ही रहेंगे, ठीक है, और पीरियड्स ऑफ, ठीक है, हाँ यहाँ पर देखो ऑफ के पहले क्या आ सकता है, पीरियड्स आ सकता है ना, periods of experience significant periods of economic depression, ठीक है। तो जो ऑफ प्रीपोजिशन है किसके पहले आ सकता है, प्री पीरियड्स के पहले आ सकता है, नहीं पीरियड्स फ्रॉम, ठीक है, इस पीरियड की बात कर रहा है, ठीक है। पीरियड कहाँ पर है, यहाँ पर दिए गए हैं मिड 1870 1890, ठीक है, ये वाले पीरियड्स हैं, तो पीरियड्स फ्रॉम, ठीक है, पीरियड्स फ्रॉम, तो ई के बाद जो है सी आएगा। देखते हैं यहाँ पर है ई के बाद जो है सी आया हुआ है, और ई के बाद सी तो इसमें भी नहीं है, ठीक है, कुछ रॉन्ग तो नहीं है। पीरियड्स के बाद ऑफ कहीं पर है, यानी कि ई के बाद बी, ई बी इसमें है, यहाँ पर नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर देखोगे तो ऑप्शन नंबर तीन ही हमारा करेक्ट होगा, ठीक है, तीन ही हमारा करेक्ट होगा। पीरियड्स के बाद यहाँ पर ऑफ आएगा, ठीक है, periods of economic depression which lasted. मैंने एक आइडिया लगाया है, ठीक है, आपको भी इसी तरीके से आइडिया लगाना है जिस तरीके से यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ। तो फिर अब इसको हमारा जो है इसको पढ़ के देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट होगा कि नहीं होगा। तो आप पढ़ेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा, ठीक है। कनाडा एंड द वर्ल्ड, उसके बाद आएगा E, Canada and the world experienced significant periods, उसके बाद B, periods of economic depression which lasted from the mid eighty seventy up till the mid eighteen ninety, ठीक है, सही है, ठीक है। आपका क्या है ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट इसमें हो जाएगा, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और भी आप लोग लिंक बना सकते हैं, अच्छे से इन क्वेश्चन को लिख लेना और अच्छे से टाइम देना है आपको इनको, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्योंकि एक ही क्वेश्चन में लगे रहेंगे तो टाइम ज़्यादा निकल जाएगा, ठीक है। अब इसमें देखते हैं करेक्ट क्या होगा। तो यहाँ भी कोई लिंक बनाते हैं हम लोग, देखते हैं भाई क्या होगा। तो the importance of dance probably older than its use as a recreational activity in courtship and social gathering is, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे हमारा होना क्या चाहिए, activity in courtship and then आया हुआ यहाँ पर, ठीक है, then importance of dance social gathering is, तो यहाँ पर जो है कोई सीक्वेंस से समझ में नहीं आ रहा है, इन कोर्टशिप एंड, तो चलिए इज की बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पर इज को उठाते हैं, इज के बाद क्या आ सकता है, या फिर देन को देखते हैं, ठीक है। देन के बाद its use as a recreational activity, then its use as a recreational activity in courtship. आप लोगों को लग रहा होगा कि मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा ना, लेकिन इन्हीं चीज़ों को आपको समझना है, इसी तरीके से एग्जाम में किया जाता है, ठीक है, और आपको करना भी इसी तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला सेंटेंस क्या हो सकता है, द इम्पोर्टेंस ऑफ डांस, ठीक है, ये पहला सेंटेंस यहाँ पर बन सकता है, इम्पोर्टेंस ऑफ डांस, और उसके बाद इन कोर्टशिप, ठीक है, importance of dance in courtship and social gatherings, ठीक है, social gathering is probably older than its use as a recreational activity, ठीक है। तो देन के बाद जो है यही आएगा आपका, मैंने मैंने नहीं मतलब आप लोगों ने एडजेक्टिव में पढ़ा होगा कि जो देन होता है, ठीक है, क्या करता है, पजेसिव मतलब सॉरी यहाँ पर जो है कंपेयर कंपेरेटिव डिग्री के लिए आता है देन, जैसे यहाँ पर ओल्डर देन है, ठीक है, ओल्डर देन है, तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो कंपेयर होता है वो समान चीज़ों में होता है, ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा होगा। और समान चीज़ों को करेक्ट करने के लिए आप क्या लगाते थे, दैट, ठीक है, दैट लगाते थे कि नहीं लगाते थे करेक्ट करने के लिए, या फिर आपको बताया गया था कि यहाँ पर पजेसिव फॉर्म का भी यूज कर लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर वही पजेसिव फॉर्म आई हुई है, ठीक, देन के बाद वही पजेसिव फॉर्म यहाँ पर यूज हुई है, तो हमारा बी के बाद सी का सीक्वेंस ही बनेगा इसमें, ठीक है। तो बी के बाद सी तो यहाँ भी है, ठीक है, यहाँ भी है, लेकिन ये वाला हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन होगा। थोड़ा सा इसको पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे। एक ही क्वेश्चन में टाइम ज़्यादा लग रहा है इसको समझाने में, अदरवाइज जो है बहुत ही छोटी सी चीज़ है, आप लोग आसानी से इसको कर सकते हो, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है आपको। नेक्स्ट देखेंगे, मैं चाहता तो ये वाले क्वेश्चन जो है स्किप कर सकता था, इनको ना लगाता, ठीक है, स्लाइड में, बट मैंने लगाया है कि आप लोग देख लीजिए किस तरीके से करना है, किस तरीके से मतलब अच्छे लेवल के क्वेश्चन यहाँ पर आए हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर चलिए देखते हैं, अब यहाँ पर सीक्वेंस बनाते हैं, यहाँ पर टू है, ठीक है। अब अभी हमने आपको बताया था कि टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो सकती है यहाँ पर, ठीक है। और अगर बात करें यहाँ पर देखो, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हैव. अब आपको पता है हैव जो होता है, हैव के बाद क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक है। हैव के बाद जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो यहाँ पर देखते हैं कहाँ पर है, तो इसमें नहीं है, पार्कड, ठीक है, पार्कड हो सकता है, ए ये तो हो नहीं सकता, बीन, ठीक है, हैव बीन हो सकता है आपका, हैव बीन, ठीक है। तो चलिए इसमें सीक्वेंस देखते हैं, डी के बाद ए कहीं पर है, डी के बाद ए इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, यहाँ पे है, ठीक है। डी के बाद ए यहाँ पर है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, ठीक है। तो क्या करें, इसी को चेक करते हैं, ठीक है, इसी को चेक करते हैं, यही हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। डी सबसे पहले सेंटेंस डी से, temperatures across Siberia have, have के बाद been way above normal due to, due to के बाद option number B, due to a persistent ridge of high pressure air, उसके बाद सी टेम्परेचर्स अक्रॉस साइबे सी आएगा, parked over the area that has produced warm weather, ठीक है। तो यही आपका करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी वाला, ठीक है। हमने केवल इतना फाइंड किया कि हैव के साथ जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए और बी की थर्ड फॉर्म होती है बीन, ठीक है। तो यही आपका जो है करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई होगी, ठीक है। चलेंगे आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और इसी तरीके से इनको आपको करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आ गया है क्लोज टेस्ट, ठीक है, क्लोज टेस्ट है, इसको भी आप लोग समझ लीजिए थोड़ा सा अच्छे से कि इसको कैसे करना है, ठीक है।
तो यहाँ पर जो क्लोज टेस्ट है पूरा आपका वोकैब पर बेस है, ठीक है। क्लोज टेस्ट में कुछ क्वेश्चन होते हैं जो आपके ग्रामर पर भी बेस होते हैं, बट एग्जाम में जो दिया गया था ये पूरा का पूरा आपका वोकैब पर बेस है, ग्रामर बेस नहीं है, ठीक है। इसमें तो पूरा का पूरा वोकैब का खेल है। अगर आपको वोकैब की नॉलेज है तो आप इसको जो है आसानी से कर पाएंगे, अदरवाइज हो सकता है आप परेशान हो जाए, ठीक है। और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट किया है। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर था उसमें यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेश्चन था ऑप्शन नंबर पाँच के लिए था, ठीक है। पहला जो क्वेश्चन था ऑप्शन नंबर पाँच के लिए था, फिर चार के लिए था, फिर तीन दो एक, ठीक है। यानी कि पहला क्वेश्चन जो है सबसे लास्ट में दिया हुआ था, तो आपको परेशान करने के लिए, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पर सीक्वेंस में थोड़ा सा लगा दिया है ताकि थोड़ा मुझे समझाने में आसानी रहे, बार बार पीछे जा कर के ना देखना पड़े, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इसको लगा दिया है। बट आपका क्या था, पहला पहले नंबर पर पांचवा क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो थोड़ा आपको वहाँ पर परेशान कर सकता है, आपको अच्छे से देखना है कि पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि पांचवा क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। इसको भी देख लेना है, या नहीं कि केवल इतना पढ़ा और ऑप्शन में टिक किया, यहाँ तो देखा ही नहीं कि कौन सा क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो इसको भी आपको देखना है यहाँ पर। चलिए इसमें देखते हैं। Swami Vivekananda met Ramakrishna Paramahansa for the first time when the latter visited his friends resident in Kolkata, ठीक है। आप लोग वीडियो पॉज करके एक बार पूरा सेंटेंस इसको पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद इसको मेरे आंसर को देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो Swami Vivekananda met Ramakrishna Paramahansa for the first time, तो स्वामी विवेकानंद जो है रामकृष्ण परमहंस से जो है पहली बार मिले। When the latter, latter मतलब बाद में, visited his friends resident in Kolkata, और जब वे बाद में अपने फ्रेंड्स उनके मतलब फ्रेंड्स के रेसिडेंस पर मिले कोलकाता में उनसे, तो क्या हुआ, conscious of the power of Swami Vivekananda, ठीक है। कंसियस मतलब होता है सचेतता, ठीक है, सचेतता। तो कंसियस ऑफ द पावर यहाँ पर आपको फिल करना है सुपर नेचुरल, यान, वेंजफुल, टॉक्सिक और अप्रोर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना सुपर नेचुरल पावर होता है, ठीक है। सुपर नेचुरल पावर एक कोलोकेशन भी होता है, ये एक कोलोकेशन भी है, तो आपको इसको भी ध्यान रखना है कि पावर के साथ जो है सुपर नेचुरल का ही यूज कर सकते हैं और यहाँ पर कोई वर्ड नहीं आएगा। बाकी यान का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है जम्हाई, ठीक है, जम्हाई लेना, ठीक है। और वेंजफुल, वेंज मतलब बदला, ठीक है। और टॉक्सिक मतलब होता है जहरीला, और अप्रोर का मतलब होता है क्या, हंगामा करना, ठीक है, हंगामा खड़ा करना, हंगामा करना, ठीक है। तो यहाँ पर सुपर नेचुरल पावर आपका बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो conscious of the supernatural powers of Swami Vivekananda he called him to Dakshineswar, ठीक है। तो उनकी जो सुपर नेचुरल पावर थी उसको दे, देखते हुए उन्होंने उसको नाम दिया क्या, दक्षिणेश्वर, ठीक, दक्षिणेश्वर नाम दिया स्वामी विवेकानंद को। किसने, उनके गुरु रामकृष्ण परमहंस ने, ठीक है। उसके बाद ही हैड अ डीप, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
और इसी तरीके से मैंने <clears throat> जो है एसएससी के previous year question paper, अभी जैसे सीजीएल, अगर आप लोग एसएससी देते हो तो भी सीजीएल 2020 वाले, ठीक है, जो कि अभी 2021 में हुआ था दो तीन महीने पहले, उसके सभी क्वेश्चन पेपर 21 क्वेश्चन पेपर यहाँ पर सॉल्व करवाए हैं मैंने, ठीक है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। उन सभी क्वेश्चन पेपर में मैंने सभी में आपको क्लोज टेस्ट भी सॉल्व करवाया हुआ है, तो आप चाहें तो क्लोज टेस्ट भी वहाँ से लगा सकते हैं। और बहुत सारे कंसेप्ट भी आपको उन वीडियो से रिवाइज हो जाएंगे, कुछ ग्रामर का पार्ट है, कुछ वोकैब का पार्ट है, तो सब कुछ आपके लिए इक्वली बराबर है। ऐसा नहीं है कि एसएससी के क्वेश्चन आपके काम के नहीं है, ठीक है, ये कोई मैथ नहीं है कि कैलकुलेशन अलग से आएगी, ठीक है, ये ग्रामर है, ये वोकैब है, ठीक है, ये मतलब कि इंग्लिश है, तो वही वोकैब होगी, वही ग्रामर होगी, बस क्वेश्चन पूछने का किसी में थोड़ा बड़े क्वेश्चन रखता है, थोड़ा छोटे क्वेश्चन रखता है, बट आपको सारे कंसेप्ट पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोग concept booster एक एक्सरसाइज में देता हूँ आपको, ठीक, उसको भी लगा सकते हैं, उसमें से आपका ग्रामर का कंसेप्ट जो है काफ़ी अच्छा इंप्रूव होगा। और previous year questions भी लगाएंगे, एसएससी के लगा सकते हैं, तो उससे भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप अगर एसएससी के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो आपके किसी काम का नहीं होगा, होगा, ठीक है, सब कुछ काम का होगा। उसमें VOCAB जो हैं और क्वेश्चन को करने का जो तरीका है वो सारा का सारा आपके काम का होता है, ठीक है। चलिए फिलहाल इसमें देखते हैं। He had a deep that Swami's birth was a boon to mankind, ठीक है, बोन मतलब वरदान, ठीक है। तो he had a deep surge, reluctant, suspicious, personify, insight, ठीक है। तो डीप इनसाइट ऑप्शन नंबर पाँच करेक्ट होना चाहिए। डीप इनसाइट, इनसाइट का मतलब क्या है, गहरी समझ, ठीक है। इनसाइट मतलब क्या होता है, गहरी समझ होना, ठीक है, किसी चीज़ की गहरी समझ होना। तो he had a deep insight that Swami Swami's birth was a boon to mankind for the, चलिए आगे देख लेते हैं इसमें, ठीक है, और, और इसमें आपको बताना है क्या है, ठीक है। रेलुक्टेंट मतलब होता है अनिच्छुक होना, सस्पिशियस मतलब संदेहास्पद, ठीक है। आगे चलते हैं इसमें, नेक्स्ट यहाँ पर mankind for the Swami's, he had a deep insight that Swami's birth was a boon to mankind for the discourage, upliftment, depress, nightmare और मेनेस, ठीक है। अच्छा, आप लोगों को एक चीज़ इस सेंटेंस को अगर आपने पढ़ा होगा तो एक चीज़ आपको समझ में आई होगी कि जो से, पूरा सेंटेंस है एक पॉजिटिव वे में बात कर रहा है, किसमें, पॉजिटिव वे में बात कर रहा है, ठीक है। यानी कि सब अच्छी अच्छी बातें यहाँ पर करी गई हैं, कोई निगेटिव चीज़ों के बारे में बात नहीं करी गई है, ठीक है।
और यहाँ पर आप लोग देखो जो ऑप्शन है इसमें पहला ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन, पांचवा ऑप्शन, ये सभी वर्ड कैसे हैं, निगेटिव थाट वाले हैं, ठीक है। सभी वर्ड कैसे हैं, निगेटिव थाट वाले हैं। केवल एक ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर दो, जो आपको पॉजिटिव थाट थोड़ा सा देता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर दो ही इसमें करेक्ट होगा, बाकी सभी वर्ड जो हैं ये निगेटिव वर्ड हैं, ठीक है। और पूरा हमारा जो, इससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलती है क्लोज टेस्ट को सॉल्व करने में कि जो क्लोज टेस्ट है उसका टोन कैसा है, ठीक है, पॉजिटिव है, निगेटिव है या किस तरीके से है, उससे भी आपको काफ़ी हेल्प मिलता है ऑप्शंस को एलिमिनेट करने में, ठीक है। तो यहाँ पर एलिमिनेट कर सकते हैं आप, ठीक है। तो अपलिफ्टमेंट, ठीक है, for the upliftment of the universe आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होना चाहिए, ठीक है। और अपलिफ्टमेंट का मतलब होता है उत्थान। क्या होता है इसका मतलब होता है उत्थान, उत्थान होता है। तो सेंटेंस का मतलब यहाँ पर समझते हैं, यहाँ तक तो हो गया था, उनको दक्षिणेश्वर कहा था। He had a deep deep insight, उनको जो है एक बहुत ही ज़्यादा गहरी समझ थी, that Swami's birth was a boon, जो एक वरदान है लोगों के लिए, टू मैनकाइंड मतलब लोगों के लिए, फॉर द ऑफ यूनिवर्स, ठीक है, तो यूनिवर्स के उत्थान के लिए, ठीक है, यूनिवर्स के उत्थान के लिए। आगे चलते हैं, फुलफिलमेंट ऑफ हिज, आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर जो है नाइटमेयर मतलब होता है बुरा सपना, ठीक है, डिप्रेस मतलब उदास, डिस्करेज मतलब भी वही होता है डिप्रेस एक तरीके से, और मेनेस का मतलब होता है थ्रेट यानी कि खतरा, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Fulfilment of his spiritual inquisitiveness made him finally Ramakrishna Paramahansa in the figure of his guru, ठीक है। तो चलिए इस पे भरते हैं। Fulfilment of his spiritual, spiritual मतलब आध्यात्मिक या फिर धार्मिक, इंक्विजिटिवनेस मतलब उत्सुकता, ठीक है, तो जो धार्मिक उत्सुकता है, made him finally reluctant, retrieve, scrape, shift और एक्नॉलेजमेंट, ठीक है, एक्नॉलेज। तो यहाँ पर जवाब आपका ऑप्शन नंबर पाँच इसमें करेक्ट होगा, एक्नॉलेज, ठीक है। तो एक्नॉलेज का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है स्वीकार करना। क्या होता है इसका मतलब होता है स्वीकार करना। Him finally acknowledgement Ramakrishna Paramahansa in the figure of his guru, ठीक है। थोड़ा स्पीड में चलेंगे, आप लोग इन वर्ड्स की मीनिंग ढूंढ लेना, ठीक है, गूगल कर लेना एक बार, मिल जाएंगे, ठीक है। अदरवाइज आप कमेंट करके भी पूछ लेना। यहाँ पर थोड़ा फास्ट चलेंगे क्योंकि टाइम जो है काफ़ी ज़्यादा हो चुका है एक ही इसी को सॉल्व कराने में, ठीक है। He was moved from darkness to illumination by his guru, his deep and reverence for his guru, तो his deep gratitude, brutal, vicious, atrocious, sully.
ग्रेटिट्यूड, ठीक है, ग्रेटिट्यूड आपका करेक्ट होगा, आभार, ठीक। ग्रेटिट्यूड मतलब क्या होता है? आभार। तो his deep gratitude and reverence, reverence मतलब होता है आदर, ठीक है, फॉर हिज गुरु। आगे पढ़ लेना आप लोग, ऑप्शन नंबर पाँच इसमें जो पहला इसमें ऑप्शन करेक्ट होगा पांचवें क्वेश्चन में। और ब्रूटल मतलब होता है क्रूर, विशियस मतलब बुरा कह सकते हो, और एट्रोसियस अत्याचार से भरा, सली। आगे बढ़ेंगे इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और यहाँ पर ये एक पैसेज का पार्ट है, ठीक है, ये जो क्वेश्चन है ये पैसेज में आया हुआ था, तो मैंने सोचा कि आपको अलग से दे देता हूँ, इसमें क्या है एंटोनिम ही तो बताना है और कुछ करना नहीं है, ठीक है। तो वो वाला मैंने पैसेज नहीं लिया है क्योंकि उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता, थोड़ा बड़ा पैसेज था, उसको सॉल्व कराने में आपको टाइम ज़्यादा लगता, इसलिए मैंने उसको नहीं लिया। मैंने सोचा क्लोज टेस्ट ही आपको सॉल्व करा देता हूँ, ठीक है। तो आपको बताना है सप्लेंट, सप्लेंट का जो है एंटोनिम यानी कि अपोजिट वर्ड आपको बताना है। तो सप्लेंट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है उखाड़ना या फिर हटाना। क्या होता है? उखाड़ना या फिर हटाना। और करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? टेक इन, ठीक, यहाँ पर करेक्ट क्या होगा? टेक इन, उखाड़ना या फिर हटाना, ठीक है। तो सप्लेंट मतलब हटाना और टेक इन मतलब भर्ती करना, ठीक है। क्या होता है? भर्ती करना, ठीक है। तो हटाना और भर्ती करना दोनों बिल्कुल विपरीत बातें होती हैं, तो यहाँ पर ये करेक्ट होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेंगे, आप लोग वर्ड्स को देख लेना, नहीं आएगा तो कमेंट करके पूछ लेना, ठीक है। ड्विंडल, ठीक है, ड्विंडलिंग लिखा हुआ है, ड्विंडल, तो इसका मतलब होता है कम करना, ठीक है। ड्विंडल मतलब होता है घटाना या फिर कमी करना। और आपको यहाँ पर सिनोनिम बताना है, यानी कि पर्यायवाची शब्द बताना है इसमें। तो इम्पॉर्टेंट डिसअपियर, ठीक है, डिसअपियर आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। बाकी जो इम्पॉर्टेंट क्लियर एडवांस फ्लोरिश, ये सब पॉजिटिव वर्ड हैं, केवल एक ही डिसअपियर, ठीक है, यही है निगेटिव वर्ड, बाकी सभी इसमें पॉजिटिव वर्ड हैं, ठीक है। और फ्लोरिश मतलब होता है हरा भरा, तो ड्विंडल मतलब होता है कम होना, डिसअपियर मतलब गायब हो जाना, दोनों एक ही बातें हैं, ठीक है। तो ये था आज 2019 वाला क्वेश्चन पेपर। आप लोगों को अगर इसमें किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, और बाकी भी वीडियोस आप लोग ज़रूर देखें, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and all the best.